तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको सीखने को मिलेगा collar वाले सूट की कटिंग कैसे की जाती है। दोस्तों, ये मेरे पास एक सूट है और इस सूट के आधार पर ही हमने जो है collar वाले सूट की कटिंग करनी है। तो दोस्तों, हालांकि इस सूट के अंदर कॉलर वाला गला नहीं है, लेकिन आपको कॉलर वाले गले की कटिंग कैसे करनी है सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ नाप कैसे लेना है। ये देखिए दोस्तों, ये सूट की लंबाई लेनी है यहाँ से पकड़कर आपको। सूट की लंबाई है दोस्तों 45 यानी कि 45 इंच। ये देखिए, ये हो गई लंबाई, लंबाई होगी 45। इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं इसके सीने की यानी ब्रस्ट साइज़ की। तो ये देखिए, यहाँ से इसको देखना ब्रस्ट साइज़ क्या है इसका। ब्रस्ट साइज़ है दोस्तों 18 इंच, टोटल यहाँ से आ रहा है 18 इंच। तो ये देखिए यहाँ पर लिख देंगे 18 इंच। कमर है दोस्तों इसकी 16 इंच और हिप साइज़ देखते हैं कितना है। हिप साइज है इसका 19 यानी कि 19 इंच। दोस्तों लंबाई हो गई, सीना हो गया, कमर हो गया, हिप्स हो गया। अब बात करते हैं इसकी बाजू की। बाजू की लंबाई है फ्रेंड्स, यहाँ से नापना है आपको। बाजू की लंबाई है 17 इंच और आगे से जो इसकी गोलाई है वो है 10 इंच। तो ये देखिए 17 और 10। दोस्तों नाप मैंने इसका लिख लिया है और इसमें बाकी हमें किसी नाप की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि गला वगैरह इसमें तो दोस्तों जो है कॉलर वाला बनेगा, तो इसलिए आगे पीछे का गला नापने की हमें ज़रूरत है नहीं। और बात कर लेते हैं इसके घेर की। घेर कितना है इसका? घेर है दोस्तों इसका 20 इंच। ये 20 इंच इसका मैंने घेर लिख लिया। अब दोस्तों इस सूट की मुझे बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको बताऊंगा कैसे हमने कटिंग करनी है। तो दोस्तों ये जो मेरे पास टोटल कपड़ा है, ये देखिए लगभग ये 3 मीटर के करीब कपड़ा है और जितनी भी हमारी लंबाई है, पहले दोस्तों हम चाहें तो इसमें एक साथ आगे पीछे के दोनों पार्ट भी काट सकते हैं, लेकिन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक पार्ट काट के दिखाऊंगा। पहले हम इसका काटेंगे दोस्तों आगे वाला हिस्सा। तो ये देखिए इस तरह से ये जो कपड़ा है, इस कपड़े को आपको इस तरह से बिछाना है और इसको कितना बिछाना है उसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी घेर की। दोस्तों इसका जो घेर है वो है 20 इंच। तो आपको करना क्या है, यहाँ से 1.5 इंच छोड़ते हुए, क्योंकि 1.5 इंच इसमें चाक में फोल्ड हो जाएगा, उसके बाद आपको रखना है यहाँ से 10 इंच। ये देखिए अब इस तरह से रखने के बाद अब ये जो 10 इंच आया दोस्तों, अब इसी के आधार पर आपको जो है इसकी इस तरह से प्रेस कर लेनी है। प्रेस मतलब करनी है आपको नाखून से। इस तरह से इसको सेट करने के बाद दोस्तों अब हम इसमें लगाएंगे मार्किंग। तो मार्किंग कैसे लगानी है आइए आपको दिखाता हूँ इसको बारीकी से। तो फ्रेंड्स ये देखिए, सबसे पहले आपको जब आप इस तरह से फोल्ड कर लेते हो आपको नीचे निशान लगाना है। ये जो निशान होता है दोस्तों, इस निशान का मतलब ये होता है कि जैसे कपड़ा को छोटा बड़ा हो तो उसकी आप यहाँ से कटिंग करके बराबर कर सकते हो। उसके बाद ये जो मैंने निशान लगाया दूसरा ये वाला, ये निशान दोस्तों लगाया मैंने लगभग 2.5 इंच की दूरी पर। अगर आप सूट तुरपाई वाला बना रहे हो तो आप 2.5 इंच की दूरी रखें। अगर आप इसको नीचे से सिलाई वाला बना रहे हो तो आपको 1 इंच यहाँ से ठीक रहता है, 1 इंच आराम से कपड़ा फोल्ड होता है सिलाई के लिए। लेकिन अगर आप तुरपाई वाला बना रहे हो तो कम से कम 2.5 इंच इसको फोल्ड करें। तो दोस्तों ये जो निशान लगाया मैंने दूसरा वाला, अब इस निशान से आपको दोस्तों लेनी है लंबाई। तो दोस्तों इस निशान से जब हम लंबाई लेंगे तो सूट की जो लंबाई है वो है 45 इंच यानी कि 45। ये देखिए ये 45 लेंथ है, तो 45 की जगह आपको लेना दोस्तों आधा इंच बढ़ाकर, क्योंकि आधा इंच इसमें ऊपर सिलाई में चला जाएगा। तो ये देखिए मैंने लंबाई का निशान लगा दिया ऊपर वाला, यह निशान नहीं है। अब दोस्तों ये जो निशान आपको दिख रहा है ये निशान होता है कमर की शेप के लिए। तो जहाँ पर भी आपकी लंबाई होती है, लंबाई से दोस्तों आपको लेना होता है, आप पंद्रह इंच या फिर साढ़े चौदह के बीच जो होती है कमर की शेप होती है, वहाँ पर सीधा निशान लगा लें। और ये जो निशान होता है दोस्तों ये होता है हिप्स के लिए। हिप साइज के लिए दोस्तों जहाँ से आपकी लंबाई होती है, लंबाई से आपको इक्कीस इंच पर जो होता है हिप्स का निशान लगाना होता है। दोस्तों बिल्कुल नॉर्मल सूट की तरह इसकी कटिंग होती है। अगर आपने नॉर्मल सूट की कटिंग हमारी नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सेम उसी तरीके से कटिंग होती है, लेकिन दोस्तों इसमें जो चेंजेस होते हैं वो सिर्फ दो जगह पर चेंजेस होते हैं। एक तो होता है इसका आर्म होल और एक होता है इसका शोल्डर। तो दोस्तों इसमें आर्म होल और शोल्डर के जो निशान है वो कैसे लगाने जाते हैं वो उस चीज़ को आपको थोड़ा बारीकी से समझना होगा। तो दोस्तों ये देखिए, जब भी आपने कोई कॉलर वाला सूट बनाना हो तो कॉलर वाले सूट में दोस्तों हमेशा जो तीरा होता है यानी शोल्डर होता है, हमें उतना ही लेना होता है जितना फिक्स नाप होता है। एक्चुअली दोस्तों ये जो सूट है ये मेरी वाइफ का है और मैं अपने वाइफ के सूट के नाप से ही जो है इसकी कटिंग कर रहा हूँ, ताकि आपको आज की वीडियो में दो चीज़ें सीखने को मिल जाएं कि सूट के नाप से कटिंग कैसे की जाती है और कॉलर वाले सूट की कटिंग कैसे की जाती है। दोस्तों मेरी वाइफ का जो शोल्डर है वो है पंद्रह इंच। अब देखिए कैसे आपको लेना है यहाँ से। अगर पीछे से गला किसी का डीप हो तो दोस्तों जैसे कि आपको मैं दिखाता हूँ ये सूट है। अब ये जो मेरी वाइफ का सूट है दोस्तों, इसका जो गला है ये है पीछे से डीप, और इसका जब हम तीरा रखते हैं नॉर्मल सूट की कटिंग करते हैं तो जैसे गला पीछे से छः इंच हो, सात इंच हो, आठ इंच हो, तो हम तीरा रखते हैं नॉर्मल छः इंच, क्योंकि दोस्तों इस तरह जब पीछे से गला डीप होता है तो पहनने के बाद ये इस तरह से फैल जाता है। लेकिन अगर आपका सूट में कॉलर वाला है तो उसमें गला बिल्कुल नहीं फैल पाता, क्योंकि पीछे से गला बिल्कुल पैक होता है। तो जितना भी आपका शोल्डर हो उतना ही आपको शोल्डर रखना पड़ता है। तो शोल्डर है पंद्रह इंच। तो दोस्तों ये देखिए पंद्रह का आधा कितना होता है, पंद्रह का आधा होता है साढ़े सात। ये देखिए साढ़े सात पर निशान लगाना है और इसमें आधा इंच सिलाई में भी चला जाता है जब बाजू अटैच करते हैं। तो टोटल कितना हो गया यहाँ से, ये टोटल हो गया यहाँ से आठ इंच। इस तरह से दोस्तों आपको आठ इंच पे एक निशान लगाना है। इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं इसके हम आर्म होल की, कि आर्म होल कैसे निकाला जाता है कॉलर वाले सूट में। सिंपल सा फार्मूला है बिल्कुल दोस्तों, जो आपके लंबाई का निशान है ये वाला, ये देखिए जितना भी आपका जो तीरा है, तीरा टोटल यहाँ से कितना बन रहा है, टोटल बन रहा है यहाँ से सोलह इंच, क्योंकि पंद्रह इंच तो तीरा है तो साढ़े सात ले लिया मैंने आधा इंच मार्जिन के लिए, टोटल कितना हो गया आठ। तो इसी प्रकार से आपको आठ इंच सीधा यहाँ से शोल्डर निकाल लेना है। इसमें आपको बढ़ाकर कुछ नहीं लेना, जितना आपका फिक्स तीरा है उतना ही आपको इसका जो है शोल्डर रखना है। और इस तरह से बहुत आसानी से दोस्तों आपका जो है ये शोल्डर का जो है फार्मूला निकल जाता है, इसमें कुछ भी टेढ़ा काम नहीं है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसके ये निशान की, इस निशान को कैसे लगाना है। तो उसके लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ क्या करना होगा। आप मेरा शोल्डर की तरफ देखें, ये जो मेरा शोल्डर है, शोल्डर मेरा यहाँ पर आ रहा है, चाहे लेडीज हो या फिर जेंट्स हो, ये जो शोल्डर होता है, शोल्डर के बाद जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है एक इंसान का, ह्यूमन बीइंग का। तो ये जो शोल्डर की जो दोस्तों सिलाई होती है अंदर की तरफ यूँ आ रहा है, ये देखिए शोल्डर की जो शेप है आप देखिए अंदर की तरफ यूँ आ रहा है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो दोस्तों ये जो शेप बनती है कम से कम इसमें एक इंच का फ़र्क होता है। तो बस आपको यही फार्मूला यूज़ करना है। तो टोटल यहाँ से कितना ये, ये यहाँ से टोटल ये आठ इंच है। तो अब आपको यहाँ से लेना है सात इंच, यानी कि एक इंच कम। और इस तरह से इस निशान को इसके अंदर मिलाना है। ये जो एरो का निशान है, इस एरो का निशान को लगाने के बाद यहाँ से आपको दूरी रखनी है, वो रखनी है डेढ़ इंच। और बहुत ही आसानी से जैसे हम नॉर्मल सूट की कटिंग करते हैं इसको आपको इस तरह से गुलाई देनी है। अब दोस्तों इसमें जो है अभी मैंने जो बाकी के जो मार्क नहीं करें, इसका जो सीने का साइज़ है दोस्तों वो है अट्ठारह। ये देखिए, तो अट्ठारह का आधा कितना होता है, अट्ठारह का आधा होता है दोस्तों नौ इंच। ये देखिए आपको नौ इंच पे निशान लगाना है और इस निशान को जो गुलाई वाला निशान है इसको इस निशान में ला के आपको इस तरह से मिलाना है। अब फ्रेंड्स इसमें बिल्कुल भी लूजिंग वगैरह हमें नहीं देनी, क्योंकि ऑलरेडी हम सूट के नाप से इसकी कटिंग कर रहे हैं। तो जैसा किसी का सूट होता है उसी नाप से आप कटिंग करें, कुछ भी एक्स्ट्रा आपको लूजिंग नहीं देनी होती। तो ये निशान लगा दिया है मैंने, ये लगाया मैंने नौ इंच पर। कमर की शेप के लिए दोस्तों कमर है सोलह, तो सोलह का आधा कितना होता है आठ, आठ इंच पर निशान लगाना है। हिप साइज है उन्नीस, तो उन्नीस का आधा होता है दोस्तों साढ़े नौ, तो साढ़े नौ पर निशान लगा दिया मैंने, ये देखिए। अब इन निशानों को आपस में आपको मिलाना है। दोस्तों एक चीज़ और बताता हूँ, जब भी आप कभी इस तरह से कटिंग करते हो तो इसमें जो भी आपके पास सूट होता है सेम उसी सूट के नाप के अकॉर्डिंग आपको कटिंग करनी है। आपको अपनी तरफ से एक्स्ट्रा उसमें कुछ भी कम या ज़्यादा नहीं करना। अगर कस्टमर की कोई डिमांड हो वो बात अलग है, लेकिन दोस्तों जो किसी ने नाप का सूट दिया होता है सेम उसी नाप से आपको कटिंग करनी होती है और इस तरह से ये सीधे निशान लगाने होते हैं। अब फ्रेंड्स ये जो मैंने मार्क करें ये मार्क हो गया हमारा स्टिचिंग का, यानी इस जगह पे आएगी सिलाई। और इसके अलावा ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन है आप डेढ़ इंच या फिर दो इंच जितना चाहो आप रख सकते हो। अब बात करते हैं इसकी कटिंग की। तो दोस्तों यहाँ से हम करेंगे कटिंग। कटिंग करते समय आपको तो इसको डाउन करना होगा लगभग आधा इंच। ये देखिए ये जो मैंने यहाँ से जो है इसको सीधा लेकर आना है और इसके बाद आपको इस तरह से डाउन करना है। और ये जो सीधा लेकर आना है कम से कम आपको लेकर आना है दोस्तों तीन इंच तक, ये देखिए। और तीन इंच के बाद आपको इसको आधा इंच के करीब डाउन करना है। अब फ्रेंड्स इसकी करूँगा मैं कटिंग और इस तरह से आप आसानी से जो है कॉलर वाले सूट की कटिंग कर सकते हो। ये इसका फ्रंट पार्ट है। फ्रंट पार्ट की कटिंग करने के बाद दोस्तों फिर मैं आपको बताऊंगा कि बैक पार्ट कैसे कटिंग होता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए फ्रंट पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है। यहाँ पर हम लगा लेंगे कट। इस कट का मतलब होता है कि हमें यहाँ से इतना फोल्ड करना है और यहाँ पर एक कट लगाना होगा। इस कट का मतलब ये हमारा हिप साइज़ है। और यहाँ पर भी चाहो तो आप कट लगा सकते हो, जिससे आपको पता रहे ये हमारी सिलाई आएगी यहाँ पर फिटिंग वाली। तो दोस्तों ये फ्रंट पार्ट मैंने काट लिया है। अब फ्रंट पार्ट के अकॉर्डिंग ही दोस्तों हमें जो है पीछे वाला पार्ट काटना है। तो पीछे वाला पार्ट कैसे काटना है, ये देखिए ये जो कपड़ा है इस कपड़े में से आराम से आपकी बाजू निकल जाएगी। और ये और जो कपड़ा है इस कपड़े को आपने इस तरह से बिछा लेना है और बिछाने के बाद इसके ऊपर आपको रखना है दोस्तों आगे वाला हिस्सा। तो फ्रेंड्स आगे वाला हिस्सा मैंने इसके ऊपर बिछा लिया है, बस आपको सेम टू सेम कटिंग कर देनी है। बस जो चेंजेस करना वो यहाँ पर करना है। जो पीछे वाला पार्ट है दोस्तों इसको आपने आधा इंच बढ़ा के इसकी कटिंग करनी है। और आधा इंच दोस्तों इसलिए बढ़ाया जाता है क्योंकि इससे क्या होता है कि आपका जो गला होता है पीछे की तरफ नहीं भागता। मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये इसको नीचे कर देता हूँ मैं ताकि आपको आसानी से दिख जाए। ये जो है दोस्तों ये इसकी जो कटिंग है यहाँ तक है बिल्कुल सेम, लेकिन पीछे वाला जो पार्ट है इसको मेरे कम से कम आधा इंच बढ़ाना है। आप चाहो तो आधा की जगह पौन इंच भी बढ़ा सकते हो, बाकी सेम टू सेम इसकी कटिंग कर देनी है। ये देखिए तो दोस्तों आगे पीछे के दोनों पार्ट मैंने काट लिए हैं। ये मैंने कट लगा लिया इधर भी और इधर भी कट लगा दिया मैंने। आगे पीछे के दोनों पार्ट्स काटने के बाद फ्रेंड्स अब हम करना क्या है, हमें हमें सिर्फ आगे वाले हिस्से को उठाना है और पीछे वाले की अब हमें फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। और आगे वाले हिस्से को उठाने के बाद फ्रेंड्स अब हमें इसमें जो है वो शेप देनी है आर्म होल की। तो आर्म होल की शेप सेम उसी तरीके से दी जाती है जैसे हम नॉर्मल सूट की कटिंग करते हैं। यहाँ से आपको इस तरह से घुमाना है, ये देखिए, ये देखिए इसको आपने लगभग एक इंच इधर से घुमा देना है। ये देखिए एक इंच की दूरी रखनी है यहाँ से और ऊपर से इसको बिल्कुल बराबर बराबर लेकर आना है। ये देखिए ये हमारे आगे वाले पार्ट की कटिंग हो चुकी है और थोड़ी सी यहाँ से शेप दे दें हल्की सी। ये देखिए इसको मैंने बिल्कुल बराबर कर लिया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप समझ गए होंगे कि जो कॉलर वाला सूट होता है उसका थोड़ा तीरा भी बड़ा होता है और थोड़ा सा उसका आर्म होल भी जो होता है वो बड़ा होता है, क्योंकि दोस्तों इसमें क्या है बिल्कुल भी गले में खिंचाव नहीं नहीं मिल पाता, इस वजह से थोड़ा सा आर्म होल बड़ा रखना पड़ता है और हमें तीरा भी उतना ही रखना पड़ता है जितना तीरा होता है। तो आगे और पीछे की कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए काफ़ी सारा कपड़ा बच चुका है। अब इस बचे हुए कपड़े में से आपकी जितनी भी आपने बाजू रखनी हो रख सकते हो आराम से। इसमें आधी बाजू बन सकती है, पौनी बाजू बन सकती है और आपकी चूड़ीदार बाजू भी बन सकती है। तो फिलहाल दोस्तों हमने बनानी है जो वो बनानी है हमने थ्री फोर्थ बाजू। इस कपड़े को मैंने इस तरह से डबल कर लिया है और डबल करने के बाद दोस्तों इसमें दोनों बाजू हम एक साथ काट लेंगे। ये देखिए ये फ़िलहाल डबल है और इसको मैं कर लेता हूँ इस तरह से। ये देखिए फोर फोल्ड, फोर फोल्ड करने के बाद आप चाहें तो इसको सीधा भी कर लें। ये सारा कपड़ा एक्स्ट्रा है, इसको रखते हैं साइड में। इधर से भी कटिंग कर लेते हैं। और फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसकी बाजू की नाप तोल की। तो सबसे पहले यहाँ से दोस्तों एक निशान लगा लें सीधा। ये इस निशान का मतलब है आप आपको जो बाजू की लंबाई लेनी है दोस्तों इसी के आधार से लेनी है। यहाँ से बाजू की लंबाई नापनी है। बाजू की लंबाई है दोस्तों सोलह इंच। तो ये देखिए सोलह की जगह हम लेंगे साढ़े सोलह इंच, क्योंकि दोस्तों आधा इंच जो है इसके अंदर, आधा इंच इसके अंदर जाएगा मार्जिन में, तो इसलिए मैंने साढ़े सोलह लिया है। सीधा निशान लगा दिया। अब आपको दोस्तों यहाँ से लेना है तीन इंच डाउन। ये देखिए आर्म होल की जो शेप होती है उसके लिए तीन इंच डाउन लेना पड़ता है। आगे से दोस्तों बाजू की गोलाई ली थी हमने, वो ली थी दस इंच, तो दस का आधा होता है पाँच। और यहाँ से आपको ढाई इंच की दूरी रखते हुए यहाँ से एक निशान लेना है इस तरह से हल्का हल्का, और इस निशान को इस तरह से जाके मिलाना है। अब दोस्तों इस चीज़ का कैसे क्लियर होगा कि ये जो हमने निशान लगाया है इससे कि हमारा जो आर्म होल है बिल्कुल फिक्स आएगा। तो बिल्कुल सिंपल फार्मूला है। आपको पता है कि दोस्तों सीना था जो टोटल वो मैंने नापा था वो था अट्ठारह इंच, और अट्ठारह का दोस्तों आधा होता है नौ। इस तरह से क्रॉस में आप देखिए नौ इंच कहाँ पर आ रहा है, ये देखिए इस तरह से ये नौ इंच आ रहा है। अब आपको इसमें से सिर्फ आधा इंच कम करना है, ये देखिए साढ़े आठ। और इस तरह से जब आप बाजू की कटिंग करोगे तो आपकी बाजू बिल्कुल परफेक्ट आएगा इसका आर्म होल। ये देखिए ये साढ़े आठ वाले निशान पर आपको मिला लेना है। और फ्रेंड्स ये जो मार्कर आए मैंने इस मार्क पे तो आ जाएगी हमारी स्टिचिंग, और इसके अलावा आप आगे एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच जितना चाहो रख सकते हो। ये देखिए कटिंग मैं कर रहा हूँ, यहाँ पर कट लगा देते हैं। इसका मतलब है कि आगे से बाजू इतनी फोल्ड होगी। अब आपको बाजू को इस तरह से, ये दोनों बाजू हैं, इस तरह से बिछा लेना है। अब ये इसका जो सेंटर पॉइंट था दोस्तों, यहाँ से हमने जो ये दूरी रखी थी ढाई इंच के करीब रखी थी, जो ढाई इंच वाला जो निशान है इस निशान से आपको दोस्तों हल्की हल्की शेप देनी है, और बाजू का जो फ्रंट वाला पार्ट होता है उसकी आपको इस तरह से गोलाई करनी है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपका जो है कॉलर वाला सूट की जो कटिंग हो जाती है। और फ्रेंड्स मैं आशा करता हूँ कि आपको आज की जो वीडियो मैंने बताई है काफ़ी हद तक समझ आ गई होगी। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हाफ कॉलर कैसे लगाया जाता है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर हम बनाएंगे हाफ कॉलर। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.